नमस्कार दोस्तो आप सभी का एक वर फिर से बहुत बहुत स्वगत है हमारे इस नए और फेस्ट वीडियो में दोस्तो अभी के समय में हमारे देश की लगभग 10% तबादी पसरी की समस्या से याने की एस्टोन की समस्या से जूज रही है दोस्तो पसरी की समस्या हमारे कीड़नी में या फिर हमारे पीत की थैली में हो जाती है जिससे की हमारे सीने में दर्धोने लगता है और फेस्ट या दर्ध और सहनी हो जाता है जिससे की दोस्तो हम जल्द से जल्द रहात पा लेना चाहते हैं और इस परियास में हम तरह तरह के एलोफवायतिक दवाव का इस्तमाल करते हैं तरह तरह के घरे लोग नुश्क आजमाते हैं लेकिन दोस्तों अगर आपकी यह समस्या खत्म नहीं हो पा रही है तो एक बार आप इस दवे को आजमा कर देखें हो सकता है आपकी बड़ी से दवा के बारे में और इस दवा का कैसे इस्तमाल करना है दोस्तों इस दवा का नाम है बर्बेरिस वल्गारिस दोस्तों यह दवा मेड इन जर्मनी है दोस्तों इसमें दो प्रकार आता है एक मेड इन इंडिया और एक मेड इन जर्मनी कुछ लोग की पत्सरी की समस्या मेड इंडिया वाले दवा से ठीक हो जाती है लेकिन दोस्तों जिनकी ठीक नहीं हो पाती है उनके लिए दोस्तों ये एक राम बाण उसका की तरह करे करता है दोस्तों इसके इस्तमाल से आपकी बड़ी से बड़ी पत्री की समस्या भी खत्म हो सकती है दोस्तों इसका इस्तमाल करन है चली वो जान लेते हैं दोस्तों इसके लिए आप लेनी होती है एक खाली गलास और फैंसिस में आपको लेनी होती है लवग एक गलास की मात्रा में हलका गर्म पानी और फैस इसमें आपको लेनी होती है ये दवा दोस्तों आपको इस दवा की मातरा का ख्याल रखना है ठ्रेंट्स आपको इसमें लहग बीस बुंत की मातरा में ये दवा डालनी है और फैस इस तरह से बीस बुंत की मातरा में डाल देने के बाद आपको इसे अच्छे से मिला देना है दोस्तों आप इस तरह से हाथों से मिला सकते हैं और फ्रेंट्स इस तरह से अच्छे से मिला देने के बाद दोस्तों आपको इसका इस्तिमाल कब और कैसे करना है चली हो जा लेते हैं तो फ्रेंट्स आपको इसका इस्तिमाल भोजन करने के बाद करना है आप सुबा, साम और दो पहर तीनो टाइम इसका सेवन करें दोस्तों इसके मातर 15-20 दुनों के इस्तिमाल के बाद आप पाएंगे कि आपकी पसरी छोटे-छोटे टुकड़ों में तूटकर मुत्र मार के माध्यम से बाहर निकल जाएगी और आप पसरी जासी भ्यानक समस्या से रहात पालेंगे दोस्तों और आपको वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्ते आरों में सेर करें